आज हमें dam standard brush को देखना है। तो ब्रश की सीरीज़ चल रही है, इससे पहले काफ़ी सारे ब्रश पर वीडियो बन गए हैं, आप चेक कर सकते हैं प्लेलिस्ट में। आज dam standard brush को यूज़ करेंगे। तो स्पेशली यहाँ पर एक मॉडल है हमारे पास में, इस मॉडल पे हमें काम करना है। तो ये मॉडल हमारे लाइट बॉक्स में अवेलेबल है प्रोजेक्ट मेनू के अंदर। यहाँ पर सोल्जर नाम से एक ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है, तो इस पर डबल क्लिक करेंगे और वो मॉडल हमारी स्क्रीन पर ऐड हो जाएगा। तो इस मॉडल में हमें पूरे मॉडल पर काम नहीं करना है, हमें लिमिटेड एरिया पे काम करना है। इसके लेट्स की ये जो पॉकेट बनी हुई है इस पे काम करना है। तो हम इस पर ऑल्ट के साथ क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देखोगे सब टूल में ऑप्शन आ रहे हैं सारे के सारे। आ, ये लेयर सिलेक्ट हो गई है, तो हम शिफ्ट के साथ इस लेयर के ऊपर क्लिक कर देंगे तो जो लेयर हमारी सिलेक्टेड होगी वो यहाँ पर आइसोलेट हो जाएगी, ताकि हम इस पर आसानी से काम कर पाएँ। तो चलते हैं dam standard brush कहाँ पर है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए ब्रश अभी कौन सा है, स्टैंडर्ड ब्रश। आपको अपने कीबोर्ड से बी बटन प्रेस करनी है और D for dog dam standard के लिए डी बटन प्रेस करनी है। यहाँ पर देखिए dam standard brush लगा हुआ है और इसका कोड है एस। अगर आप एस प्रेस करते हैं तो dam standard brush आपका यहाँ पर लोड हो जाएगा। अब अगर हम इस ब्रश का यूज़ करते हैं अपने मॉडल में तो देखो ये अभी कैसा आउटपुट आ रहा है, ये सही नहीं आ रहा, ये ब्रश चल तो रहा है लेकिन सही नहीं आ रहा। इसका रीज़न ये है, यहाँ पर एक बार देख लेते हैं, इस पर चलाते हैं तो ये ऐसा लग रहा है जैसे मेज़ को अंदर की तरफ पुश कर रहा है, तो ये ठीक से काम नहीं कर रहा है। तो आपको ध्यान रखना होगा जब भी dam standard brush का यूज़ करेंगे डिवीज़न सब सफिशिएंट होनी चाहिए। तो डिवीज़न सफिशिएंट होने का मतलब डिवीज़न अभी बहुत लो पॉली है, हाई पॉली करना है आपको, तो आप कंट्रोल डी बटन प्रेस कर सकते हो। वन टू एंड थ्री टाइम्स हमने यहाँ प्रेस किया हुआ है, तो हमारी जो डिवीजन्स थी वो हाई डिवीज़न हो गई है यहाँ पर। अब हम इसका यूज़ करते हैं डैम स्टैंडर्ड का। ब्रश का साइज़ छोटा करना है यहाँ से कर सकते हैं, या फिर एस बटन प्रेस कर सकते हैं, एस फॉर साइज़। तो यहाँ पर आप ऑन स्क्रीन ही ब्रश का साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हैं। अभी यहाँ पर आपको चलाना है ब्रश, तो आप देखो यहाँ पर टॉप पर जाते हैं एंड ये कॉर्नर पर हम यूज़ करते हैं इस तरह से। तो ये dam standard brush का काम क्या होता है, ये मेस को अंदर की तरफ ऐसा कट मारता है, स्लैश कट मारता है, ताकि वहाँ से आपकी सरफेस पे एक जॉइंट आ जाए, जैसे लगे कि सरफेस को जोड़ा गया है या फिर सरफेस को वहाँ पर सीव किया गया है, सिलाई करी गई है, कुछ इस टाइप से। तो यहाँ पर हमने ये आपके हाथ का फ्लो कितना अच्छा चल रहा है, फ्रंट से एक बार चला सकते हैं। यहाँ से देखिए कितना अभी थोड़ा सा रफ चल रहा है, उसका कारण, उसका रीज़न क्या है, ये डिवीज़न इस पर सफिशिएंट अभी भी नहीं आई है। तो हम एक बार फिर से कंट्रोल डी प्रेस करते हैं तो अभी डिवीज़न हमारे पास में सफिशिएंट आ चुकी है। तो हम अब देखिए यहाँ पर अगर कट मारना है, ये देखिए अब पहले से अच्छा काम कर रहा है।
ये इसकी स्पेशलाइजेशन है कि बहुत स्मूथ करता है, कट तो मारता है लेकिन आसपास ये स्मूथ करके कट मारता है, रफ कट नहीं मारता है। हम यहाँ से इस ऑब्जेक्ट पे भी काम कर सकते हैं। थोड़े से डिवीज़न आपको लगता है और बढ़ाना है, आप कंट्रोल डी कर सकते हैं। और इसकी इंटेंसिटी यहाँ से देखिए, इंटेंसिटी को भी थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। अगर इंटेंसिटी आपने बढ़ा के रखी हुई है तो ये ज़्यादा डीप स्ट्रिच मारेगा। ये देखिए मैं इसको काफ़ी अंदर तक इसने कट किया है। तो अगर आपको नीड है तो आप ऐसा कर सकते हो। इंटेंसिटी काफ़ी ज़्यादा लग रही है तो आप यहाँ से शॉर्टकट यू बटन प्रेस भी कर सकते हैं। ये आप ऑन स्क्रीन इसकी इंटेंसिटी हैंडल कर सकते हैं। इंटेंसिटी का मतलब आप ब्रश की पावर को कितना कंट्रोल कर रहे हैं, वो कितनी मेस को कट मारेगा। तो आप यहाँ पर देखिए इस टाइप से चला रहे हैं। अब हमें बिल्कुल स्ट्रेट यहाँ पर कट लगाना है, है ना, स्ट्रेट कट लगाना है। तो क्या करेंगे, आपको यहाँ पर ध्यान रखना होगा, शिफ्ट बटन को पहले से प्रेस नहीं करना है, पहले आपको यहाँ पर एक क्लिक करना है। ऐसा क्लिक करके रखना है और शिफ्ट बटन प्रेस कर देंगे। और जब नीचे की तरफ लाएंगे तो आप देखोगे एक लाइन आपके पास आ रही है। ये लाइन जैसी भी होगी, आपको अगर स्ट्रेट लाइन चाहिए होगी तो स्ट्रेट लाइन। अब आपको क्या करना है, शिफ्ट बटन को रिलीज़ कर देना है इस तरह से। तो देखिए बिल्कुल सीधा सा कट लगा हुआ है, ये बिल्कुल सीधा कट लगा है। फिर से देख लेते हैं इसको। आपको पहले से क्या करना है, पहले क्लिक करना है किसी भी एरिया में जहाँ से आपको स्टार्ट करना है। लेट्स की यहाँ से स्टार्ट करना, आपको क्लिक कर लेना है। अपने ब्रश को या माउस को ड्रैग नहीं करना है, आपको ड्रैग करना है तो कर सकते हैं, लेकिन अगर स्ट्रेट लाइन चाहिए तो क्लिक करना है और उसके बाद शिफ्ट बटन को प्रेस करके रखना है, होल्ड करके जहाँ तक आपको चाहिए वहाँ तक आप लाइन ड्रा कर सकते हैं। उसके बाद पहले आपको शिफ्ट बटन को रिलीज़ करना है और फिर यहाँ पर क्लिक करके आप दोबारा से बना सकते हैं। शिफ्ट बटन प्रेस कर लिया, एकदम स्ट्रेट, शिफ्ट बटन को छोड़ दिया, फिर से शिफ्ट बटन प्रेस कर लिया, फिर से शिफ्ट बटन रिलीज़ कर दिया, फिर से शिफ्ट बटन पकड़ लिया और रिलीज़ कर दिया। तो इस तरह से आप कंटिन्यू कर सकते हो। यहाँ पर भी आपको क्लिक करना है, शिफ्ट बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है और रिलीज़ कर देना है। पहले शिफ्ट बटन को रिलीज़ करेंगे आप। तो इस तरह से आप यहाँ पर बना चुके इसका डिज़ाइन जो भी आपको बनाना था। ऑल्ट के साथ में अगर आप ये डैम स्टैंडर्ड यूज़ करते हैं ऑल्ट के साथ में, तो आप देखिए क्या हो रहा है। ये देखिए ये उस मेज़ को बाहर की तरफ लेके आ रहा है इस तरह से। तो आप ये भी कर सकते हैं। इस नीचे साइड में भी आपको ऐसे ही करना है, ऑल्ट के साथ में इसको यूज़ करना है अगर मेज़ को ऊपर लेके आना है। तो ये जस्ट रिवर्स काम करता है।
आपको एनी टाइम लग रहा है इमेज थोड़ी सी ऊपर जा रही है तो आप शिफ्ट प्रेस करके आप क्लिक करेंगे, जब ये ब्लू लाइन ब्लू सर्कल दिखने लगा, इसका मतलब ये स्मूथ मोड पे आ चुका है। तो ध्यान रखना शिफ्ट बटन आपको कब प्रेस करना है ये आपको बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। आपको स्मूथ करना है तो पहले शिफ्ट बटन प्रेस कर लेना, उसके बाद स्ट्रोक चलाना है। अगर आपको स्ट्रेट लाइन चाहिए तो पहले आपको क्लिक करना है और उसके बाद शिफ्ट को होल्ड करके चलाना है, ठीक है। यहाँ पर आप कोई भी डिज़ाइन डाल सकते हैं। लेट्स की आ, आपकी इंटेंसिटी कम ज़्यादा जो भी होगी वो आपको यहाँ से मैनेज कर लेना है। लेट्स की इंटेंसिटी थोड़ी सी बढ़ानी है, ब्रश का साइज़ हल्का सा बढ़ाना है, तो ये थोड़े से बड़े बड़े कट मारेगा यहाँ पर कुछ इस टाइप से। तो ये थोड़ा सा साइज़ बढ़ा करके हल्के हल्के से शिफ्ट के साथ में हमें ये बीच में चला देना है ताकि हमारी इमेज जो है बहुत ज़्यादा रफ ना हो, हल्की सी स्मूथ भी दिखाई दे। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, स्कल्प्ट कर सकते हैं। तो हमने देखा किस तरह से स्कल्प्ट ब्रश ब्रश को हम स्ट्रेट लाइन से चला सकते हैं और किस तरह से हम अपने बाई हैंड फ्लो के साथ चला सकते हैं। तो ये हमारा dam standard brush था। फिर से आपको शिफ्ट के साथ क्लिक कर लेना है ताकि आपका कंप्लीट मॉडल आपको दिखाई दे। ये देखिए अपोजिट हिस्से में हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। तो अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, कमेंट करना आपको कौन से ब्रश पर वीडियो चाहिए होगी। तब तक के लिए थैंक यू.